हाँ, अगर sachin pilot मुख्यमंत्री पद का संभाल करके मैदान में उतर गए तब देखना आप, ये सारी भाजपा जो बिखरे बड़े एक हो जाएंगे। अमित शाह और मोदी दोनों की परवाह न करके वसुंधरा के समर्थक रैलियां निकाल रहे हैं।
राजस्थान भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष एक यात्रा पे निकलते हैं और कुछ दूरी हो जाती है और वो उस पूरी यात्रा पे अकेले रह जाते हैं, जबकि उस यात्रा की प्रस्तावना ऐसी थी कि उसमें केंद्र मंत्री भी जुड़ेंगे और भी लोग जुड़ेंगे। क्या इससे साफ-साफ ये समझ में नहीं आता कि भाजपा जो है वो पूरी तरह से नेतृत्व विहीन होती जा रही है, एकता विहीन होती जा रही है? इन सब पे बात करने के लिए, राजस्थान में भाजपा की स्थिति को और भी गंभीरता से समझने के लिए आज मेरे साथ वो हैं जो राजस्थान की राजनीति को बहुत ही करीब से देखते हैं, जानते हैं, चाणक्य कहे जाते हैं और पूर्व में सरकार में पूरी तरह से भागीदारी भी निभा चुके हैं, पूर्व कैबिनेट मंत्री चंद्रराज सिंघवी जी। सर, क्या हो रहा है भाजपा में? कहीं एकता नजर नहीं आ रही, नेतृत्व नजर नहीं आ रहा, जलन एक दूसरे से नजर आ रही है और अमित शाह जिस यात्रा के लिए कहते हैं कि बस अब ये यात्रा पोस्टपोन हो जाएगी या नहीं होगी, वो यात्रा सतीश पूनिया आगे चलाते रहते हैं, अकेले चलते रहते हैं उस यात्रा पर। क्या, कहाँ जा रही है भाजपा?
यहाँ के प्रदेश का अध्यक्ष सतीश पूनिया कितना प्रभावशाली है, इस पर मैं कोई व्याख्या करना नहीं चाहता। उनके कहने में कौन आता है और कौन जाता है ये आप जानते हो, मैं जानता हूं, पूरा प्रदेश जानता है। भाजपा का अध्यक्ष इशारा करे और भाजपा के पदाधिकारी, कार्यकारिणी के मेंबर, इनकी कोर कमेटी के मेंबर, इनके राष्ट्रीय प्रतिनिधि, राज्यसभा के मेंबर, लोकसभा के मेंबर सुने ही नहीं और एक कान से सुनकर दूसरे कान से बाहर निकाल दे, तो इस निरर्थक, प्रभावहीन, शक्तिहीन और बचकाना अध्यक्ष को स्वयं इस्तीफा दे देना चाहिए। और पूरी भाजपा में एक बात वेल नोन है कि टाइम पूरा होने के बाद में अध्यक्ष बदल दिया जाएगा। जब यह स्थिति है तो अध्यक्ष का सम्मान कहाँ रहेगा? क्यों करेंगे लोग अध्यक्ष? अध्यक्ष का सम्मान तब करते हैं जब अभी हो जाए कि नहीं sachin pilot को ही आगे इसको सतीश पूनिया को ही रखा जाएगा और टिकट यही बांटेगा, तो लाइन से लोग आ जाएंगे। पार्टियों में सबसे बड़ी महत्वपूर्ण चीज होती है टिकटों का बंटवारा। टिकटों का बंटवारा करता है अध्यक्ष की सहमति से, आरएसएस की रिकमेंडेशन पर, कोर कमेटी की मेहरबानी से आला कमान। अब इन चुनाव में कोई महत्व ही नहीं है। सतीश जी भले आदमी हैं, सतीश जी कोई बुरे आदमी नहीं है, पर प्रभावहीन है।
शक्तिविहीन है, समर्थन विहीन है। अब गजेंद्र शेखावत जो अपने आप को मुख्यमंत्री का मुंह धो के बैठे हैं, वो क्या समझेंगे सतीश को? सतीश को कोई मुख्यमंत्री पद का दावेदार मानने को तैयार नहीं है। गजेंद्र अपने आप को इससे कम मानने को तैयार नहीं है। ओम बिरला भाजपा के भीष्म पितामह की स्थिति के अंदर संवैधानिक पद पर होते हुए राजस्थान का बहाने बना बना करके दौरा कर रहे हैं, उन्होंने मुंह धो रखा है। सतीश, अ, सच, अमित शाह और मोदी दोनों की परवाह न करके वसुंधरा के समर्थक रैलियां निकाल रहे हैं, जगह जा, जा रहे हैं, कार्यक्रम हो रहे हैं। वसुंधरा के समर्थकों को भी टोटल नजर, नजरअंदाज हाईकमान करना चाहता है। मैं तो खुद समझ नहीं पा रहा हूँ कि आखिर भाजपा चाहती क्या है। गुलाब चंद कटारिया के ऊपर उम्र का तकाजा लगा दिया कि ज़्यादा बुढ़े हो गए हैं, इससे इनको चांस नहीं मिलेगा, तो पाँच साल बाद मोदी जी बुढ़े हो जाएंगे तो क्या उनको चांस नहीं मिलेगा।
क्या ये
दिया कुमारी काम करना नहीं चाहती है, उनको शायद ऊपर से निर्देश है आप लॉबिंग मत करिए, आपका ही हाईकमान देख लेगा, इसलिए वो खामोश है। इसलिए मेरी जो योजना थी दिया कुमारी के लिए सौ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैंने भी उसको मुलतवी कर दिया, क्योंकि जब स्वयं आदमी नहीं चाहेगा तो समर्थक क्या करेंगे। अब आप ही मुझे बताइए, ऐसी स्थिति में जब भाजपा के अंदर ये भावना बन गई कि हम कोई लड़े न लड़े, आगे जाए न जाए, पीछे जाए न जाए, यात्रा करे न करे, हमारे डेढ़ सौ से पौने दो सौ सीट आना जरूरी है, तो उस पार्टी को आप क्या बचाओगे? बचाने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर sachin pilot मुख्यमंत्री पद का संभाल करके मैदान में उतर गए, तब देखना आप ये सारी भाजपा जो बिखरे पड़े एक हो जाएंगे। तब इनको पड़ेगा कि टोपी उड़ रही है, चोटी उड़ रही है, टोपी उड़ रही है, बाल उड़ रहे हैं। अब Ashok gehlot कहते करने की जरूरत नहीं है। वो तो यहाँ तक कहते हैं कि हम लोग भांग पी के सो भी जाएं तो जब उठेंगे तब तक रिजल्ट आउट होगा तो हमारे एक सौ साठ सीट आएगी। क्योंकि वो Ashok gehlot को महत्व ही नहीं देते। Ashok gehlot को कोई भाजपा नेता मानता ही नहीं है। Ashok gehlot को कोई भाजपा का नेता नहीं कहता ये मारवाड़ की दस सीट ले आएंगे, पूरे राजस्थान में बीस से ज़्यादा कोई सीट नहीं लाएंगे। इसके इस गलतफहमी के कारण भारतीय जनता सोई हुई है, भारतीय जनता पार्टी सोई हुई है। और मैं आपसे कहता हूं, कभी भी दिल्ली आला कमान ने कुछ परिवर्तन करके दोनों को एक कर दिया, सचिन और गहलोत ने मिलकर चुनाव लड़ने का फैसला कर लिया, तो ये नींद से ऐसे उठेंगे भाजपाई जैसे हड़बड़ा करके कोई बारह साल का बच्चा नींद से उठ जाता है। ये दुर्गति है, दुर्गति हो कि नहीं जाएगी। आज की तारीख में भाजपा को कुछ करने की जरूरत नहीं है, न यात्रा करने की जरूरत है, न मीटिंग करने की जरूरत है, न नेता घोषित करने की जरूरत है। मोदी जी का चेहरा है और सत्ता का सहरा है, बांधे बांधे घूम रहे हैं, घूमते रहेंगे।
लेकिन क्या ये जो दोनों स्थितियां हैं, कांग्रेस की हमने बात की और भाजपा की हमने बात की, वो निर्दलियों के लिए पहले से भी बड़ा रेड कारपेट बिछा रहे हैं, गुलदस्ते सजा रहे हैं, क्या निर्दलियों के लिए अब आपको लग रहा है कि मामला और ज़्यादा बड़ा हो सकता है?
देखिए, कांग्रेस में जब टिकटों के बंटवारे में संघर्ष होगा तो एक दूसरे की गर्दन और टांग खींच करके कई अच्छे कार्यकर्ताओं को नजरअंदाज करेंगे, वो घर नहीं बैठेंगे, वो निर्दलीय लड़ेंगे। भाजपा में ऐसी स्थिति है, वो भी घर नहीं बैठेंगे, निर्दलीय लड़ेंगे और कुछ निर्दलीय स्वतः जीतते हैं। यह सरकार भी सत्रह निर्दलियों की मेहरबानी चल रही है। यह बैसाखी पर चलने वाली सरकार है, बैसाखी का में निर्दलीय मंच। और मैं इसी में लगा हूँ कि अधिक से अधिक निर्दलियों को चुनाव लड़ाऊं। मैं 2008 में मैंने 105 निर्दलीय राजस्थान में केवल राजस्थान विकास पार्टी से लड़वाए थे और बहुत अच्छे वोट वो लोग लाए थे। तब गोपीनाथ मुंडे ने मुझे इसी सोफा पर बैठकर कहा था कि हमारी बयालीस सीट आएगी। मैं कहा नहीं, आप अस्सी तक पहुंच जाओगे, और पहुंच गए। बाद में उन्होंने कोई कारण से हाथ खींच लिया, वरना उस समय भी कांग्रेस 86 नहीं 80 पर होती और भाजपा 86 पर होती। मैं तो लड़ाऊंगा ही लड़ाऊंगा निर्दलीय, क्योंकि मैं किसी हालत में कोई पार्टी में जा नहीं सकता। भाजपा का वरिष्ठतम आदमी मेरे से बीस साल जूनियर है और कांग्रेस में तो कोई मेरे बराबर है, सब दस पंद्रह पंद्रह साल जूनियर है। गहलोत चौहत्तर में राजनीति में आया है, मैं सिर्फ फिफ्टी एट में हूँ। तो हमारे जैसे आदमी जो किसी को अपना पार्टी को नेता मानता हूँ, व्यक्ति को नहीं मानता, ऐसे व्यक्ति क्या करेंगे? निर्दलीय लड़ाएंगे। निर्दलीय क्यों लड़ाएंगे? निर्दलीय उनको नेता मानेंगे, हमको नेता मानेंगे, हम लड़ा देंगे। मैं आपको दावे से कहता हूँ, सर्वाधिक संख्या विधायकों की दोनों पार्टियों के समकक्ष निर्दलियों की आएगी और निर्दलियों के इसी कमरे में हम सरकार बनाएंगे। लेकिन हम किसी के साथ या विरोध में नहीं है, उस तक देख लेंगे क्या गणित होती है, क्या मैथमेटिक्स होती है। वसुंधरा जी अगर ढंग से चले, हो सकता है कॉम्प्रोमाइज भी हो जाए। हम निर्दलियों को अमित शाह मोदी जी भी धमका के डरा करके समर्थन नहीं ले सकते। ये तो पार्टी वाले को तो सोनिया डरा सकती है या मोदी डरा सकता है, हमें कोई नहीं डरा सकता। हम निर्दलीय हैं, हारे तो भी फर्क नहीं पड़ता है, जीते तो भी फर्क नहीं पड़ता है। अगर चुनाव लड़ने का फैसला है तो हम चुनाव लड़ेंगे और बहुत तगड़े उम्मीदवारों की सूची हम बहुत जल्दी जारी करेंगे।
तो निर्दलियों का अब बोलबाला होने वाला है। अभी भी सत्रह सीटें जो है वो निर्दलियों की है, उसी की वजह से सरकार चल रही है। लेकिन अब जो स्थितियां बन रही है उसमें निर्दलीय और ताकतवर होने वाले हैं और जब चाणक्य की चाणक्य नीति चलेगी तो निर्दलीय और भी ज़्यादा सशक्त होंगे। आप देख रहे हैं rajasthan samvad। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
झटका, करंट, शॉक, नाम अनेक पर कारण सिर्फ एक, लापरवाही। इस लापरवाही का भुगतान कई बार उन्हें करना पड़ता है जो हमारी परेशानियों को दूर करते हैं। वो इलेक्ट्रिशियन या वर्कर जो हमारी इलेक्ट्रिक रिपेयर के लिए आते हैं, लेकिन किसी न किसी लापरवाही की वजह से हादसों का शिकार हो जाते हैं। होने को तो कौन टाल सकता है, ऐसा कहने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि ऐसे हादसे बिल्कुल टल सकते हैं अगर आपके घर में लगा हो सेफ ऑन पावर प्योरीफायर। रहो shock free safe on power purifier के साथ। इसे लगवाने के लिए आज ही अपने नजदीकी डिस्ट्रीब्यूटर से संपर्क करें।